Members, distinguished guests और Fiji के मेरे प्यारे भाई और बहनों, नीसाम बुलाविना का नमस्कार। सुबह में Shri Satya Sai Sanjeevani children's heart hospital के इस शुभारंभ कार्यक्रम में जुड़कर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैं इसके लिए his excellency prime minister of Fiji और Fiji की जनता का आभार प्रकट करता हूं। ये हमारे आपके पारंपरिक रिश्तों और प्रेम का एक और प्रतीक है। ये भारत और Fiji की साझा यात्रा का एक और अध्याय है। मुझे बताया गया है कि Children's Heart Hospital न केवल Fiji में बल्कि पूरे साउथ पैसिफिक रीजन में पहला Children's Heart Hospital है। एक ऐसे क्षेत्र के लिए जहां हृदय से जुड़ी बीमारियां बड़ी चुनौती हो, ये हॉस्पिटल हजारों बच्चों को नया जीवन देने का माध्यम बनेगा। मुझे संतोष है कि यहां हर बच्चे को न केवल वर्ल्ड क्लास ट्रीटमेंट मिलेगा बल्कि सभी सर्जरीज फ्री ऑफ कॉस्ट भी होगी। मैं इसके लिए Fiji गवर्नमेंट को, साई प्रेम फाउंडेशन Fiji को और भारत के Shri Satya Sai Sanjeevani children's heart hospital की बहुत बहुत सराहना करता हूं। विशेष रूप से इस अवसर पर मैं ब्रह्मलीन श्री सत्य साई बाबा को नमन करता हूं। मानवता की सेवा के लिए उनके द्वारा रोपा गया बीज आज वटवृक्ष के रूप में लोगों की सेवा कर रहा है। मैंने भी पहले भी कहा है कि सत्य साई बाबा ने अध्यात्म को कर्मकांड से मुक्त करके जन कल्याण से जोड़ने का एक अद्भुत काम किया था।
शिक्षा के क्षेत्र में उनके कार्य, स्वास्थ्य के क्षेत्र में उनके कार्य, गरीब, पीड़ित, वंचित के लिए उनके सेवा कार्य आज भी हमें प्रेरणा देते हैं। दो दशक पहले जब गुजरात में भूकंप से तबाही मची थी, उस समय बाबा के अनुयायियों द्वारा जिस प्रकार पीड़ितों की सेवा की गई, वो गुजरात के लोग कभी भी भूल नहीं सकते हैं। मैं इसे अपना बहुत बड़ा सौभाग्य मानता हूं कि मुझे सत्य साई बाबा का निरंतर आशीर्वाद मिलता रहा। अनेक दशकों के साथ उनके साथ जुड़ा रहा और आज भी इनकी कृपा बनी रहती है। साथियों, हमारे यहां कहा जाता है, परोपकाराय सताम विभूतयः, अर्थात परोपकार ही सज्जनों की संपत्ति होती है। मानव मात्र की सेवा, जीव मात्र का कल्याण, यही हमारे संसाधनों का एकमात्र उद्देश्य है। इन्हीं मूल्यों पर भारत और Fiji की साझी विरासत खड़ी हुई है। इन्हीं आदर्शों पर चलते हुए कोरोना महामारी जैसे कठिन समय में भी भारत ने अपने कर्तव्यों का पालन किया है। वसुधैव कुटुंबकम यानी पूरे विश्व को अपना परिवार मानते हुए भारत ने दुनिया के 150 देशों की दवाएं भेजी, जरूरी सामान भेजा। अपने करोड़ों नागरिकों की चिंता के साथ-साथ भारत ने दुनिया के अन्य देशों के लोगों की भी चिंता की। हमने करीब-करीब 100 देशों को 100 मिलियन के आसपास वैक्सीन भेजी है। इस प्रयास में हमने Fiji को भी अपनी प्राथमिकता में रखा। मुझे खुशी है कि Fiji के लिए पूरे भारत की उस अपनत्व भरी भावना को साई प्रेम फाउंडेशन यहां आगे बढ़ा रहा है। फ्रेंड्स, हमारे दोनों देशों के बीच विशाल समुद्र जरूर है, लेकिन हमारी संस्कृति ने हमें एक दूसरे से जोड़कर रखा है।
हमारे रिश्ते आपसी सम्मान, सहयोग और हमारे लोगों के मजबूत आपसी संबंधों पर टिके हैं। भारत का ये सौभाग्य है कि हमें Fiji के सामाजिक आर्थिक विकास में भूमिका निभाने, योगदान करने का अवसर मिलता रहा है। बीते दशकों में भारत Fiji के रिश्ते हर क्षेत्र में लगातार आगे बढ़े हैं, मजबूत हुए हैं। Fiji और his excellency prime minister के सहयोग से हमारे ये रिश्ते आने वाले समय और भी मजबूत होंगे। संयोग से ये मेरे मित्र प्राइम मिनिस्टर बैनीमारामा जी का जन्मदिन का अवसर भी है। मैं उन्हें जन्मदिन की हार्दिक बधाई देता हूं। मैं Shri Sathya Sai Sanjeevani children's heart hospital से जुड़े सभी सदस्यों को भी एक बार फिर शुभकामनाएं देता हूं। मुझे विश्वास है ये हॉस्पिटल Fiji और इस पूरे क्षेत्र में सेवा का एक मजबूत अधिष्ठान बनेगा और भारत Fiji रिश्तों को नई ऊंचाई देगा।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।